Guys welcome back to exciting video of triple S cuber guys आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि three by three mirror cube को कैसे सॉल्व किया जाए। Three by three mirror cube को सॉल्व करने के लिए आपको थ्री बाय थ्री का रूबिक्स क्यूब सॉल्व करना आना चाहिए। तो मेरी ये वाली वीडियो टोटल दो पार्ट्स में आएगी। पार्ट वन में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि three by three mirror cube का फ़र्स्ट लेयर और सेकेंड लेयर को कैसे सॉल्व किया जाए और पार्ट टू में मैं बताऊँगा कि थर्ड लेयर को कैसे सॉल्व किया जाए। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते गाइस अभी मैं बताने जा रहा हूँ कि three by three mirror cube को कैसे सॉल्व किया जाए। चलिए इसको अच्छी तरह स्क्रैम्बल कर देते हैं। गाइस जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरा क्यूब बहुत अच्छी तरह स्क्रैम्बल्ड हो चुका है। जैसे कि आपने three by three Rubik's cube में देखा होगा कि उनके सारे शेप्स अलग होते हैं और कलर्स अलग होते हैं। लेकिन मिरर क्यूब में ऐसा नहीं होता, उनके शेप्स कोई बड़े होते हैं, कोई छोटे होते हैं। जैसे कि उन क्यूब्स में सारे स्टिकर्स के कलर अलग होते थे, जैसे कि किसी में ब्लू होता है, किसी में येलो होता है। लेकिन जैसे कि इस इस क्यूब का सबसे बड़ा वाला पीस यही है और सबसे छोटा वाला पीस भी है यहाँ पर है। तो अभी मैं आपको बताऊँगा कि मिरर क्यूब को कैसे सॉल्व किया जाए। स्टेप वन ये है कि आपको सबसे पहले प्लस बनाना पड़ेगा। जैसे कि आपको एक ऐसा पीस को यहाँ पर लाना पड़ेगा जो इसी के ही लेयर पर, जैसे कि ये थोड़ा सा छोटा पड़ जा रहा है। जैसे कि आप देख रहे हो कि ये वाला पीस इससे फुल ऐसे लेयर पर है। तो मुझे ये इन तीनों जगह पर वही पीसेस लगाने जो फुल ऐसे लेयर हो, जैसे कि ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए। तो आप क्रॉस चेक कर कर भी कर सकते हैं। जैसे कि अभी मैं चेक करूँगा, मैंने मैंने ये वाला पीस यहाँ था, मैंने इसे चेक किया कि ये वाला पीस आता है कि नहीं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये वाला पीस यहाँ आ गया है। और ऐसे ही क्रॉस चेक कर कर आप दोनों पीस को भी चेक कर कर सकते हैं, नहीं तो आप अंदाज़ा लगा कर भी कर सकते हैं। तो चलिए इस वाले साइड को भी चेक करते हैं। जैसे कि देख रहे हैं कि इनमें से कोई भी पीस नहीं हुआ इस वाले साइड से। जैसे कि इस वाला साइड पे यही वाला पीस यहाँ पे था, मैंने सिंपल यहाँ घुमा दिया। तो ये वाला पीस भी इसी लेयर पर आ गया है और मुझे ये वाला पीस लाना है। जैसे कि मैंने कहा था कि मिडिल वाले पीस को आप सॉल्व करने से पहले आप एक बहुत बड़ा वाला मिडिल पीस लीजिए और उसके हिसाब से स्टार्ट कीजिए। जैसे कि सबसे बड़ा मिडिल पीस यही था तो मैंने इससे स्टार्ट कर दिया, तो छोटा वाला मिडिल पीस भी यही है। तो जैसे कि आपने देखा होगा कि फ़र्स्ट लेयर के मिरर क्यूब में बहुत बड़े बड़े पीसेस होते हैं, जैसे कि ये बहुत बड़े बड़े पीसेस है, तो ये यहाँ पर आएगा। मैं प्रेफर करूँगा कि आप इसका एक फ़ोटो लीजिए फ़र्स्ट लेयर सारे लेयर्स का कि कौन सा पीस किसके साथ है। तो मैं इस वाले पीस, ये सबसे बड़ा है ना, तो सबसे बड़े वाले पीसेस को बड़े के साथ ही रखना है। सिंपली मैं इस प्रोसेस से इसे ला दूँगा एंड पीछे लाना है फिर।
जैसे कि आप देख रहे हो कि मेरा एक प्लस का साइन बन गया है, लेकिन जैसे कि mirror cube में ऐसा होता था कि जो सबसे बड़ा वाला पीस जो होता है ना, तो उसके अपोजिट साइड में एक थोड़ा सा छोटा वाला पीस होगा, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। ये जो छोटा वाला पीस है वो इसको यहाँ आना चाहिए, तो मैं इसे रिप्लेस कर दूँगा और ये वाला पीस यहाँ आ जाएगा। तो रिप्लेस करने के लिए मुझे यही वाली प्रोसेस यूज करनी है, डाउन एल यू प्राइम। तो जैसे कि आप देख रहे हो कि मेरा ये वाला पीस यहाँ था, मैंने इसे यहाँ ला दिया बैक करके। सिंपली मुझे उसी ट्रिक को सामने की तरफ कर कर हो जाएगा। Front right and again front right left. जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरा ये वाला पीस यहाँ पर था और ये यहाँ पर जो पीस था वो थोड़ा सा बिगड़ गया है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं, इसे हम वापस उसकी प्लेस पर ला देंगे। प्लेस पे लाने के लिए आपको यही वाली ट्रिक यूज करनी है कि मैं तो आप इसे सामने कर कर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे बैक करके करूँगा। बैक करने के लिए आपको यही वाली ट्रिक करनी है, डाउन फ्रंट एंड अप। जैसे आप देख रहे हैं मेरा परफेक्ट प्लस बन चुका है और बस मुझे चार कॉर्नर करने हैं। जैसे कि मैंने बोला था कि जो बड़े वाले पीसेस होते हैं उनके साथ एक बड़ा वाला पीस रहेगा। जैसे कि ये कुछ बहुत बड़े वाले पीसेस है, बहुत बड़े वाले, तो फ़ोटो लेकर कर सकता है। जैसे कि ये वाला पीस इसके साथ ही रहता है और ये मुझे बड़ा लग रहा है, ये शायद यहाँ वाला आएगा, नहीं तो यहाँ, यहाँ या यहाँ आने के लिए मुझे इन इसको सबसे पहले बाहर निकालना पड़ेगा। बाहर निकालने के लिए आपको यही वाली ट्रिक यूज करनी है, फ्रंट एंड अप। जैसे कि आप देख रहे होंगे कि मेरा ये वाला पीस बाहर आ चुका है, तो मैं इसे यहाँ पर लाकर चेक करूँगा कि ये वाला पीस यहाँ आया है, आएगा या यहाँ। तो मैं चेक कर लेता हूँ। जैसे कि आ, ना, ये वाला पीस नहीं हुआ, क्योंकि मैंने ये फुल एक फ्रंट लेयर में होना चाहिए। जैसे कि ये वाला लेयर मैच हो गया, ये वाला भी लेयर मैच हो गया, लेकिन ये थोड़ा सा छोटा पड़ जा रहा है इसके लिए। चाहे तो आप इस वाले पीस को वही वाली ट्रिक, पहली वाली ट्रिक करके बाहर लाकर वापस यहाँ कर सकते हैं, नहीं तो इस वाले पीस को आप यहाँ पर ला सकते हैं। तो मैं ज़्यादा कुछ करूँगा नहीं, इस वाले पीस को यहाँ ला दूँगा बस। ये इस वाले पीस को भी वहाँ लाने की यही ट्रिक है, फ्रंट बैक एंड अप। तो सिंपल जैसे कि यहाँ पर है, मुझे ये वाला पीसेस को यहाँ पे लाना है। आप ये मत सोचिए कि यहाँ पर है, आप इसे टेढ़ा मेढ़ा कर कर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इजी के लिए मैं आपको बता देता हूँ। इसे जैसे कि कोई भी क्यूब को आप क्रॉस करके सॉल्व कर रहे हो तो आपको इसे फ्रंट में लाना चाहिए अपोजिट, ताकि ये बिगड़े ना। फ्रंट अगेन दिस, ये पीस जैसे था वैसे ही आ गया है अब। अब मुझे ये वाली ट्रिक को वापस करना होगा करने के लिए। And then up and up. Up करके जैसे कि मेरा एक कॉर्नर पीस सॉल्व हो चुका है, लेकिन तभी भी ये थोड़ा सा बिगड़ गया है। तो जैसे कि मैंने कहा था कि अगर ये ऊपर कॉर्नर्स नहीं हो सकते हो रहा है मतलब मिनिमम इन दोनों में गलत है तो मैं इन दोनों को रिप्लेस करना पड़ेगा। रिप्लेस करने के लिए मुझे इस वाले पीस को राइट साइड में लाना है। थोड़ा सा गड़बड़ हो गया बस, लाने की वाली ट्रिक यूज करनी है। जैसे कि मैंने इसे गलत समझ कर वापस यहाँ, तो मुझे ये वाले पीस को रिप्लेस करना रिप्लेस करने के लिए ये वाली trick front and then up down up. जैसे कि मेरी ये वाली पीस यहाँ जो थी यहाँ आ गई है, बस मुझे ये वाले पीस को यहाँ पर लाना है। ये वाले पीस को भी उसी तरीके से लाना है, फ्रंट में लाकर राइट एंड अप। जैसे कि और मेरा ये तीन कॉर्नर पीस को सॉल्व करना है। जैसे कि ये एक बहुत बड़ा पीस है, इसे मैं बाहर ग्रेजुअली निकाल दूंगा। जैसे कि मैं इसे बाहर निकाल दिया। ध्यान रखिए कि ये वाला पीस जो मैं बाहर बाहर निकाल रहा हूँ ये गलती से ना चले जाए। अगर चले भी जाता है कोई टेंशन नहीं, वापस आराम से हो जाएगा। ये तो फुल ऐसे फ्रंट में है, तो मैं ऊपर की तरफ घुमा कर कर सकता हूँ। फ्रंट कोई जब भी आप कुछ ऐसा सामने से करें तो आप किसी भी ऑपोजिट साइड में करके कर सकते हैं। और मेरे और दो कॉर्नर पीस हो चुका और सिर्फ मुझे दो कॉर्नर पीस चाहिए होंगे। जैसे कि फर्स्ट लेयर में हमेशा ये जो थोड़े बड़े बड़े ये जैसे कि ये भी फ्रंट में ही है, तो सिंपली मैं ये वाली ट्रिक करके कर दूँगा। और ये वाला पीस, जो ये वाला पीस यहीं पर ही है, लेकिन ये वाला पीस यहीं पर ही फ्रंट की तरफ रहेगा। जैसे कि अभी ये अपोजिट साइड है, जैसे कि ये और किसी तरफ फेस कर रहा है, तो सिंपली मैं इसे बाहर निकाल दूँगा। बाहर निकालने के बाद इसे फ्रंट में लाना है। कोशिश करिए कि आप फ्रंट में लाई लीजिए। जैसे कि मेरे फ्रंट में आ गया है, लेकिन कुछ केसेस में हो सकता है कि ये यहाँ पर अपोजिट साइड में, अपोजिट साइड जैसे कि आ, जैसे कि मैं अभी करके बताता हूँ।
जैसे कि ये किसी और की तरफ़ फेसिंग कर रहा है तो सिंपली आप इसे फ्रंट में लाकर अगेन बैक कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हो कि मेरा three by three mirror cube का फ़र्स्ट लेयर सॉल्व हो चुका है। अभी मैं आपको बताऊँगा कि सेकेंड लेयर को कैसे सॉल्व किया जाए। मैंने यूट्यूब में बहुत सारी वीडियोस देखी है कि सेकेंड लेयर कैसे सॉल्व किया जाए। मैंने देखा है कि वो लोग बहुत क्रिकेट क्रिकेटल तरीके से सॉल्व करते हैं, लेकिन मैंने आपके लिए ही बहुत इजी सा वे लाया है। जैसे कि आपको पहले ये करना है कि जैसे कि ये पीस थोड़े से आगे है, आपको इन्हें लेयर में लाना है। मिडिल पीस को लेयर में लाना है। हमेशा कोशिश कीजिए कि मिडिल पीस को पॉइंट आउट करके करें। जैसे कि देख रहे हैं कि अब मुझे ये दोनों दो पीसेस को जोड़ कर करना है। जैसे कि जैसे कि आप, जैसे कि थर्ड लेयर में होता है कि सारे लेयर बहुत पतले पतले होते हैं तो ये कोई रिप्लेस हो जाते, कोई कहाँ। तो सिंपली मुझे एक ऐसा पीस ढूंढना पड़ेगा जो सेकंड लेयर के लिए फिट हो। जैसे कि ये कहीं ना इन दोनों पीसेस में आएगा, क्योंकि थोड़े बड़े हैं और सेकंड लेयर के लिए भी काफ़ी है। जैसे कि वाइट वाले पीस ये तो यहाँ नहीं जम रहे हैं तो इन्हें मैं इसे यहाँ पर ला दूँगा तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली बाहर हो जाएँगे। जैसे कि जैसे कि आप ये आपको ढूंढना है कि जैसे कि जिस तरफ़ फेसिंग कर रहा हो उसका अपोजिट साइड से देखना है कि ये इस लेयर पर आता है कि नहीं। जैसे कि ये आप ये मत सोचिए कि ये वाला लेयर आ रहा है तो मैं ऐसे करके कर दूँगा, क्योंकि ये ये प्लेन है। अब थोड़े से मोटे, थोड़े से देखिए ये थोड़े मोटे होते हैं और थोड़े लंबे होते हैं और ये थोड़े शॉर्ट और मोटे होते हैं। तो जैसे कि मुझे तो ये मिल चुका है और मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि एक ये वाला पीस ये सामने की तरफ़ लेयर बन चुका है। तो लेकिन मैं बिगाड़ना नहीं चाहता तो सिंपली मैं इसे ये वाला पीस को यहाँ पर ला दूँगा। जैसे कि कोई अपोजिट साइड में कोई पीस है तो आप इसे क्रॉस चेक कर कर भी कर सकते हैं। जैसे कि दो घुमाना है, two up and two down, then up वापस से उसकी प्लेस पे। जैसे कि आप देख रहे हो कि ये वाला पीस यहाँ था, मैंने इसे सिंपली कुछ इजी सा वे कर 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 ला दिया। अभी हम लेयर पर आते हैं। इस लेयर पर देख रहे होगे कि ये वाला लेयर फुल ऐसे आ रहा है, तो सिंपली मैं ये वाली ट्रिक करूँगा, R U prime R L prime. जैसे कि आपने देखा होगा कि मैंने इस साइड से लिया है तो मुझे इस तरफ ही घुमाना पड़ेगा, नहीं कि मैं इस तरफ घुमाऊंगा तो गलत हो जाएगा। तो मैं, मुझे इसी तरफ घुमाना पड़ेगा, घुमाकर फ्रंट वापस लेयर। जैसे कि मैं तो बार बार सॉल्व करने के बाद मिडिल पीस को ला दे रहा हूँ, लेकिन आप चाहे तो अपने आप कर सकते हैं। तो मुझे एक और मोटा सा पीस चाहिए, ये वाला पीस। ये वाला पीस को सॉल्व करने के बाद हमारा सेकेंड लेयर mirror cube का सॉल्व हो जाएगा।
ने, ये वाली पीसेस को भी मैं उसी तरीके से लाऊँगा जो पहली वाली को लाया था। जैसे कि front and up up and down. जैसे कि कुछ पीसेस को सॉल्व करने के बाद आपका ये वाला लेयर भी हो सकता है, हो जाएगा। कुछ पीसेस को सॉल्व करने के बाद, जैसे कि चार पांच पीसेस को सॉल्व करने के बाद आपका ऐसे बनने लगे। जैसे कि आप, जैसे कि आपको ये देखना है कि ये वाला पीस इससे जुड़ रहा है कि नहीं, ये वाला पीस नहीं जुड़ रहा। जैसे कि मैं इसे वापस फ्रंट कर कर लाऊँगा। जैसे कि आप देख रहे होगे कि मेरा mirror cube का फर्स्ट एंड सेकंड लेयर जुड़ गया है। गाइस, अगर आप मेरी ये वाली वीडियो पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, साइड में जो बेल आइकन होगा उसको क्लिक कर देना। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए और इसका पार्ट टू जल्दी आए।